हर्याना सरकार के दूसरे कार्यकाल को आज मंगलवार को एक साल पूरा हो गया है जिसके चलते कर्णाल समेत सभी जिलों में आज भाजपा की ओर से कार्यक्रमों का आयोजन किया गया जिसको लेकर पूरे प्रदेश में आज अलग-अलग जिलों में कार्यक्रम का आयोजन कर सर दवारा किये गए विकास कारियों की उपलबधियों को गिन्वाय गया वही करनाल में भी जिलास्तरिय कारियक्रम में 11 परियोजनाओं का शिलान्यास और उद्खाटन किया गया कार्यक्रम में घरोंडा, इंद्री, नीलो खेडी के विधायकों ने शिरकत की पारदर्शिता, शेत्रवाद मुक्त, भृष्टा चार मुक्त इन स्लोगन के साथ हर्याना सरकार ने अपने कार्यक्रम की शुरुवात की बताया गया कि हर्याना की गटबंधन सरकार ने पिछले एक साल में हर्याना में क्या क्या किया और हर्याना को कहां से कहां पहुँचाया गया चाहे वो शिक्षा की बात हो या फिर खेल की या फिर स्वास्ते की या किसानों के हित हो सरकार के विधायक अपनी सरकार के कारेों का बखान करते नजर आए इस कारेकरम में करनाल जिले के अलग-अलग विधानसभा शेत्रों के विधायक और नेता आए हुए थे पूरे प्रदेश में 306 परी योजनाओं का उद्गाटन और शिलान्यास हुआ दूसरे कारेकाल का पहला साल पूरा हो गया है अब बाकी है तो बचे चार साल ये साल सरकार के लिए चुनोती पून रहने वाले हैं क्योंकि सरकार गटबंधन की है और किसान सडक पर उतर कर आंदोलन कर रहा है ऐसे में देखना ये होगा कि सरकार के आने वारे चार साल कैसे जाते हैं उन्होंने उस बात को रंजी समें रखते हुए बाखु को जैकुमार जो है अपने गर से बाइक उठा करके बाखु को उसके गर से ले करके आया चुरा ले करके बाखु के पास चुरा था और जैकुमार उसको बिठा करके ले करके आया बाइक पे आ करके उन्होंने लगबग पांच बजे बुद्धुराम जी पर चाकों से हमला कर दिया जैकुमार ने उनको पकड़ा और बखुराम ने उनको छुरे गोप दिये उसके बाद में वो ये जैसे गटना हुई आसप्डोस में जो मेरा भाई था और एक पंड़जी थे उन्होंने देखा जब वो आए तो उसको छोड़के बागे जाने के बाद में मेरा भाई गाउं में आकरके इनके परिवार को तला कि कि ऐसे से करके बुद्धुराम जी के साथ गटना हो गई है तब परिवार आया उसके बाद में आगे उनको ट्रीटमेंट के लिए लेके गए जैसा कैसा भी हुआ हमारे पैसे साथी था जिसने पकड़ा था दुलाम जी को उसी को इसमें गॉप ना परके पेच चाहारा है कि जैकुमार को भी बाखकू के शाध सजामिले क्योंकि क्योंकि वो बराबर का हगदार है बराबर का उसमें कतल करने में साजिस में उसके शामिल है गाउं आमरित पुरकला का है ज़र मतलब पूरा साजे से कतल करने के लिए कम से कम 20 वार उनके बोड़ी पी हुए है उप्रेशन के तहित में उनके साथ था उनको सटीची से लगाते हुए डोक्टर साब यह कहां कहां लगाए इवन दैन उनके गुपतांग पर बरी चकुक वार किया तो हम रोड़ जाम करेंगे साब से मिलेंगे देखिए यहां पर हमारे प्रशासनी का दिकारी SP, DSP, DC साब बैठे हैं देखिए होना तो यहीं से चाहिए हमें उमीद है प्रशासनी हमारी मदद करेगा अगर नहीं होता IG साब बैठे हैं उसके बाद CM साब बैठे हैं हम अनिलवीज तक जाएंगे आज हम हमारे साथ 500 आदमी हैं कम से कम हम आज शांती प्रियत तरीके से अपनी मांग रखने के लिए हैं कि जो यह हमारे साथ दांदली हो रही है जो हमारे SP साब भी बैठे हुए हैं DC साब बैठे हैं और हमारे जो लोकल विदायक हैं मनियार विंदर कल्यान जी उन से मिलें मांग हमें न्याय चाहिए दोनों मुझनिमों को सजा मिले इनके उपर केस दायर हो और दोनों को सजा मिले मटर केस जो लगना है वो लगे देखिए भारते जनता पार्टी और जेजेपी के गटबंदन की सरकार का आज एक वर्ष पूरा हुआ है और इस उपलक्ष में आज राज्यस्तरिय जो ये कारेकरम जिसमें मान्य मुख्यमंत्री श्री मनोर लाल जी ने हिसार में रहते हुए वीडियो कॉन्फरेंसिंग के द्वारा पूरे हर्याना परदेश की लगबग 300 प्रियोजनाओं का शिलान्यास और उद्गाटन किया है और लगबग सारा सो करोड ृपय की ये सबी प्रियोजनाओं और आज तक के इतिहास में हर्याणा परदेश के इतिहास में ये पहला अफसर है जब इतनी बड़ी संख्या में प्रियोजनाओं का उदगाटन और शिलानियास हुआ हो तो आज इस कारिकरम में हर जिले से जो लोग जुड़े हैं करनाल जिले में भी आज इस कारिकरम में क्योंकि करनाल जिले की 11 प्रियोजनाएं जिनका आज उदगाटन और शिलानियास उसके लिए मानने मुख्य मंत्री जी का बहुत बहुत आभार पूरे करनाल जिले के लोगों की तरफ से और मैं समझता हूँ कि जो एक वर्ष ये सरकार का पूरा हुआ है जिस परकार से पिछले पांच वर्षों में भी भारती जनता पार्टी की सरकार ने मुख्य मंत्री मनोरलाल जी के नेतरतु में विकास की नई बुलंदियों को छुआ है इस दूसरे कारेकाल के पहले वर्ष में भी जिस तरीके से विकास के कारे दोबारा शुरू हुए है क्योंकि शुरू में निश्चित रूप से करोना की वज़े से कारे बादित हुए थे मगर अब कोरोना के साथ भी लोगों ने जीना सीख लिया है और ये भी एक लड़ाई कोरोना के साथ अभी चल रही है मगर साती साथ विकास के कारे भी वो शुरू हो चुके हैं और हमारा खास तोर पर करनाल जिले की में बात करूँ जिसने बहुत लंबे समय से हर्याना प्रदेश के इतिहास में पहली बार विकास को महसूस किया है जब से भारती जनता पार्टी की सरकार बनी है तो अगले चार वर्षों में भी सभी जो योजनाएं हैं वो धरातल पर आ में बहुत मजबूती के साथ गटबंदन वहां पर लड़ रहा है और निश्चित रूप से भारतिय जनता पार्टी और जेजेपी का जो सांजा उमीदवार वहां पर योगेश्वर जी हैं वहां पर विजही होंगे और एक संदेश पूरे हर्याना प्रदेश में एक जाए बिजली सप्लाइबिजली मिलेगी बिजली पूरी मिलेगी 24 गंटे बिजली मिलेगी इससे निश्चित ओर से किशानों को आम नागरिकों उसके फ़ादव होना चाहिए क्योंकि आज हर एक काम जो है हम सब जो है बिजली के पर डिपेडिट हो गया है अगर खेती की बात करें आज टीओल है उस्टाही के सादन हमारे टीओल नाइंद्री मुसली तो बजल को अच्छी बिजली मिलेगी तो निच्छी तोर से अच्छी पर शेबी मिलेगी किसानों का वत्रपादन बढ़ी आगा को उनकी आमदनी बढ़ेगी वागे बढ़ेंगे जब आगे बढ़ेंगे हमारा परदेश हमारा इंद्री आगे बढ़ेंगे जन्ता अपने नेता से काफी उमीदे करती है उसके बार आपका अगरामकुमार कश्यप की बात की जाए तो उनका इंद्री प्रोजेक्ट क्या है को दिखे कि मेरा डिम पुर्य कम करने के तुमारी इतनी सडके हैं तीन साल में तुमारी पूरी कर दें सारे हर्याने की, तो मुझे भी बितायाएंगा अभी आपकी इतने किलोमेटर सटक पढ़ी है, इसकी आपको दो साल में मुझे इतना देदो तो क्या करें फिर वह करोना आ गया, तो क्रोने में सारा थोड़ा परभावी तो होता है, तो हमारे मुख्या मंतरी की सोच बहुत बढ़िया है, दोस्य थे न्चुटाले की सोच बहुत बढ़िया है, तो मिच्ची तोर से सोच किंसार वो काम कर रहे है, और इदमने कि. कि इसमें सिर्फ क्या है इसमें को कोई हाइतनी होने वाला इसे कोई MSP जो है खतम नहीं होने वारी मनियां खतम होने नहीं जा रही है तो उसको एक option को अगर हो चाहता है अगर उसका उत्पादन अगर बहार महंगे रेट पर कोई जो थो निया अगर हो चाहे तो आह सकता है बक्योफ से कोई आसा किसी कोई से अटक मैं नहीं ये इसने बहार है अगर उसको मंडियां तो है मैं सबीब जैस अनुम मतलब खरीद रही है घट जो है अब दान करेद रही है उससे तो निची तोर से हम सभी जो गटबंदन के हमारे नेता हैं मंत्रियां मुख्य मंत्री जी है सभी कार करता पूरी में से वहां पर लगा हूं तो निची तोर से जो हम वहां पर विजय होंगे और एक अच्छा मैसेज जो जाएगा जो जिन्दा में अच्छा मैसेज जाएगा से आप क्या करें देखिए कैसा है मेरा उनसे देखे मैं पहली कह जोगा है जो यह बिल है यह किशानों की इससे आमदनी भड़े आमदनी का एक ओप्सन को दिया तो समझ भी रहे हैं अगर वह ऐसा समझते तो मतलब तो मंडियों में वह कंड़ी ने लाते हैं मेरे खरमा सड़कों आ जाते ऐसा नहीं है उनका प्रोप्र लिए से सिस्टम जीरी दान भीकरा है और वह संतूष्ट है ठीक है मैं मानता हूं सुर्व सुर्व में थोड़ा सा प्रोवलों मान किशानियों कि आई है मैं यहनि नहीं कहता हो कोई प्रोवल्म आ खरमाइघन से अम नागरिकों कणाप करोन से म necesita भाप सब्सक्राइब करें आब या तो परहले के तो उसमें थोड़ा सुधार किया है मंटी में कूश दारकू या किया इसलिए थोड़ा आसा संसलों को न फिर्टे की एसे ही लेटेस्ट रबरे पाने के लिए बेल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें हैन्ने वाल JBD Banquets Enterprise